नमस्कार। संसद अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। संसद का ये आखिरी दिन, संसद की सुरक्षा में चूक, 146 सांसदों के सस्पेंशन, उपराष्ट्रपति की मिमिक्री, पीएम या गृह मंत्री अब संसद सिक्योरिटी ब्रीच पर कुछ बोले और कुछ नए बिल जो पास हुए, इन सभी विषयों के साय में समाप्त हो गया। वैसे उपराष्ट्रपति की मिमिक्री का मामला निजी व्यक्तित्व की मिमिक्री से आगे बढ़कर हरियाणा बीजेपी ने जाट समुदाय के अपमान तक से जोड़ दिया है। क्यों और कैसे की बहस में अब जाएंगे तो फिर बात बहुत आगे निकल जाएगी, लेकिन मुद्दे तोड़े और मरोड़े ना जाएं तो फिर राजनीति के मुद्दे पैदा कैसे किए जाएंगे। खैर, आज का ये वीडियो इससे भी आगे एक ऐसे ऑब्जर्वेशन पर जो मीडिया के साथियों से बातचीत के बाद निकला है। बात सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच उलझे मीडिया की। मीडिया के स्वतंत्र या सत्ता पक्ष की तरफ झुकाव की डिबेट्स नई नहीं है, लेकिन हाल ये हो जाएगा कि विपक्ष के अलायंस का नाम लिखने तक से मीडिया संस्थान कतराने लगेंगे, ये नहीं सोचा था। तो बात आज India Alliance की है, जिसकी घोषणा 28 विपक्षी दलों के गठजोड़ के रूप में 18 जुलाई 2023 को की गई थी। इन्होंने अपने गठबंधन का नाम बताया Indian National Developmental Inclusive Alliance, जिसका एब्रीविएशन बना I dot N dot D dot I dot A. बवाल हुआ, सत्ता पक्ष ने इंडिया नाम के प्रयोग पर आपत्ति भी जताई, आपको याद ही होगा। लेकिन कहानी आज उससे आगे की है। तो हुआ यह है कि बीते कुछ दिनों में मीडिया के कुछ साथियों से जब बातचीत हुई तो चर्चा में निकलकर यह बात सामने आई कि बीजेपी की क्लियर कट रणनीति है कि विपक्ष के गठबंधन को इंडिया नहीं बोलना और उसकी जगह INDI Alliance बोलना है। बल्कि सबसे पहले तो PM Modi ने ही इंडी गठबंधन बोला था और उनके बाद बीजेपी के बाकी नेताओं ने भी इंडी गठबंधन बोलना शुरू किया। वजह साफ है, वो नहीं चाहते कि इंडिया नाम का सेंटिमेंट किसी भी तरह से विपक्ष के गठबंधन और उनकी रणनीति के साथ जुड़े, और इसीलिए बीजेपी ने स्ट्रैटेजिकली India Alliance को तोड़ दिया और INDI Alliance कहना शुरू कर दिया। भाई यहां तक तो बात ठीक थी, राजनीतिक दल है, अपने हिसाब से काम करेगा और जो उनकी राजनीति को सूट करता है वो कदम वो उठाएंगे भी। लेकिन हैरानी तब हुई जब मीडिया के साथियों से पता चला कि कई मीडिया चैनल्स और बड़े संपादकों ने भी INDI Alliance लिखना और बोलना शुरू कर दिया है। मैं पहले चौंकी कि यह संभव नहीं है, बीजेपी तो बोलेगी लेकिन चैनल्स भला क्यों बोलेंगे ऐसा। ये सवाल बार-बार कौंध रहा था, लेकिन फिर यदा कदा टीवी देखते हुए टॉप बैंड्स में लिखा हुआ या न्यूज स्टोरीज में India Alliance ना कहकर इंडी गठबंधन का प्रयोग दिखी गया। हालांकि सभी चैनल्स में ऐसा नहीं था, लेकिन जोर तो है ही कि इंडिया नहीं इंडी कहिए, जिसकी मोहर आज तक के कार्यक्रम में बोलने आए गृह मंत्री अमित शाह के स्टेटमेंट में भी दिखी गई।
हिमाचल भाजपा कांग्रेस सीधी फाइट है, दिल्ली में हो नहीं रहा है, हरियाणा सीधी फाइट है, फिर आगे चले जाओ राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सीधी फाइट है, गुजरात सीधी फाइट है, महाराष्ट्र में पहले से हो रखा है, बिहार में पहले से हो रखा है, बंगाल में हो नहीं रहा है, उड़ीसा में हो नहीं रहा है, नॉर्थ ईस्ट में हो नहीं रहा है, तेलंगाना में हो नहीं रहा है, आंध्र प्रदेश में हो नहीं रहा है, तमिलनाडु में पहले से बना हुआ है, केरल में हो नहीं रहा है। तुम INDI Alliance कहाँ देख रहे हो? आपके आज तक के स्क्रीन के अलावे कहीं INDI Alliance नहीं है भाई।
India Alliance कहीं नहीं है, सिर्फ आपकी टीवी स्क्रीन पर है। मैं भी ये सोच रही थी कि किसी का निजी झुकाव हो सकता है किसी पर्टिकुलर विचारधारा या पॉलिटिकल पार्टी की तरफ, ये अलग बात है, लेकिन वो झुकाव इस स्तर पर कैसे हो सकता है कि मीडिया संस्थानों और अक्सर सत्ता पक्ष के समर्थन में बोलने वाले पत्रकारों के ट्वीट्स तक में विपक्ष के गठबंधन का नाम बदल दिया जाए। आप वो नाम इस्तेमाल करने लगेंगे जो बीजेपी चाहती है, या फिर आपसे आग्रह किया गया है कि आप इंडिया नाम प्रयोग मत करिए, क्योंकि जब टीवी के जरिए मासेस तक इंडिया गठबंधन नाम पहुंचने लगेगा तो इसका फायदा उन्हें मिल सकता है कि जनता की भी चलिए एक लेवल की स्वीकृति इस नाम पर जज जाए, जज जाएगी। अब आप सोचिए, क्या एनडीए को एनडी अलायंस कहा जाएगा? क्या यूपीए को यूपी अलायंस कहा जाएगा? क्या बीजेपी को बीजे पार्टी कह सकते हैं? आरएसएस को क्या आरएस संघ कहेंगे? वजह कुछ भी हो, एसबीआई को क्या एसबी इंडिया बोलेंगे? आम आदमी पार्टी को क्या ए ए और पार्टी कहेंगे? नहीं ना। तो फिर किसी का नाम आप अपनी सहूलियत के हिसाब से ऐसे बदल लेंगे क्या? तो विपक्ष के एक अलायंस ने अपने फुल फ्लेज नाम का एक शॉर्ट टर्म, एक, एक शॉर्ट फॉर्म बताया, जिस पर आपत्ति सत्ताधारियों को हुई, बीजेपी को हुई। सत्ताधारियों और विपक्ष के बीच अपना एक टकराव है, वो चलता भी रहेगा, लेकिन उस टकराव में मीडिया ने कैसे और किस आधार पर साइड चुन लिया कि हम वो इंडिया गठबंधन नहीं इंडी गठबंधन बोलेंगे? ये गंभीर प्रश्न है। तो फिर आप काहे के स्वतंत्र हुए? आप कैसे फिर जो है एक जेन्युइन और फ्री मीडिया हुए? ऑब्जर्वेशन आया होता कोर्ट का या कोई आपत्ति होती, कोर्ट का निर्देश होता कि इंडिया शब्द को प्रतिबंधित किया जाता तो भी बात समझ में आती, लेकिन मीडिया ने जिस तरह से बीजेपी की लाइन लेंथ पर आगे बढ़ते हुए इंडी गठबंधन लिखना बोलना शुरू किया, वो विपक्ष की शिकायत को लाजमी ठहराता है कि कैसे आप सत्ता पक्ष को फायदा पहुंचाने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। बहुत खराब लगता है जब लोग मीडिया के लिए खराब बोलते हैं, मीडिया के साथियों के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं। हमने तो वो वक्त देखा है जब पॉलिटिकल पार्टीज के प्रवक्ता टीवी चैनल्स पर आते थे तो बड़ी इज्जत करते थे एंकर्स की, रिपोर्टर्स की, तमीज से डिबेट्स हुआ करती थी। मैंने कभी इस बात को सपोर्ट नहीं किया, चाहे कोई भी नेता हो, सत्ताधारी पक्ष का हो या विपक्ष से आया हो, कि वो पत्रकारों को जलील करे। आलोचना का एक लेवल होना चाहिए, मैं ये मानती हूँ, लेकिन अगर हाल ऐसे हैं जहां मतलब ये तो मैंने आपको सिर्फ एक घटना बताई कि जहां खुद मीडिया संस्थानों ने 28 दलों के विपक्षी गठबंधन का नाम बदल दिया, किस आधार पर? कि बीजेपी को पसंद नहीं। यानी फिर वही बात है ना, जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे। जब आप ऐसे एक तरफा काम करने लगेंगे तो आलोचना भी झेलेंगे। मुझे हैरानी इस बात की है कि पत्रकारों ने, चैनल्स ने बड़े-बड़े कार्यक्रम चला दिए कि ऐसे मिमिक्री हो गई, वैसे मिमिक्री हो गई, मिमिक्री की नैतिकता ये है, सांसदों की नैतिकता वो है, वगैरह वगैरह। लेकिन एक चैनल, एक पत्रकार डंके की चोट पर यह नहीं पूछ पाया कि कब बोलेंगे प्रधानमंत्री मोदी। जबकि 2014 से पहले का समय अगर आप याद करेंगे तो ऐसे कई मौके आपको याद आ जाएंगे जब तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से ऐसे ही सवाल मीडिया पूछता था, हिम्मत के साथ पूछता था, तेवर के साथ पूछता था, लेकिन आज शायद वो रीढ़ बची नहीं है या फिर सबने अपनी अपनी साइड चुन ली है। ये देश के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति नहीं है, स्वस्थ लोकतंत्र के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति नहीं है और जागरूक जनता के लिए भी अच्छी परिस्थिति नहीं है। और इसीलिए कोशिश है ऐसे ऐसे विषयों को उठाकर आपको झकझोरने की कि आप तय करें आप किस तरफ खड़े होंगे। इस वीडियो में इतना ही। बहुत धन्यवाद कंटेंट देखने के लिए। News BEATZ पर अगर आप कंटेंट को पसंद कर रहे हैं तो हमें सपोर्ट करें। आर्थिक रूप से सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस वीडियो पर सुपर thanks खरीद कर भी आप हमारा उत्साहवर्धन कर सकते हैं। फेसबुक पर अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने बाकी ग्रुप्स में भी ज़रूर शेयर करें, वहाँ भी फीडबैक ज़रूर दें। बहुत धन्यवाद।